Friends welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स अभी बज रहे दोपहर के चार और मुझे करना था हेयर स्पा, इसलिए मैं फिर से अभी नहा के रेडी हो गई हूँ, इसलिए मेरे बाल अभी गीले हैं। तो आज आप मेरे इस व्लॉग को पूरा देखिएगा। इस व्लॉग में आपको देखने मिलेगा मेरा जो, जो इवनिंग का रूटीन होता है और साथ में जो नाइट का रूटीन होता है वो भी आपको देखने मिलेगा। और साथ में ही मुझे थोड़ा काम था, अभी थोड़े मनी प्लांट मुझे लगाने थे, वो भी मैं अभी लगाऊंगी। और जो मेरी नाइट में, अ, किचन की क्लीनिंग होती है, जो मुझे डेली करनी होती है वो कंपलसरी है, वो भी आज आपको इस व्लॉग में देखने मिलेगा। तो मेरा व्लॉग ऐसे ही देखते रहिए। और जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मेरी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।
तो मेरे पास थी एक सॉस की बॉटल, तो उसमें मैं भर रही हूँ पानी और मैं इसी में लगाने वाली हूँ मनी प्लांट, क्योंकि यहाँ पे मुझे मनी प्लांट लगाना था। तो देखिए मैं मनी प्लांट लगा ली हूँ और बहुत सुंदर लग रहा है। उसके बाद हस्बैंड के कुछ कपड़े मैं धोई थी तो वो मुझे फ़ोल्ड करने थे और ये फ़ोल्ड करके आयरन वाले भैया को देना है, तो ये मैं फटाफट से फ़ोल्ड कर ले रही हूँ। और यहाँ का मौसम ऐसा है कि बादल तो आते हैं पर गर्मी भी उतनी ज़्यादा तेज़ हो गई है बिल्कुल। और जो हमारा घर है ये सिंगल स्टोरी घर है, इसके ऊपर कोई फ्लोर नहीं है, छत बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, उसकी वजह से फ़ैन की हवा भी बहुत ज़्यादा गर्म आती है और कूलर की हवा भी गर्म आती है, मतलब ठंडा कर ही नहीं पा रहा है कूलर, इतनी गर्मी स्टार्ट हो गई यहाँ पे। और देखिए मेरे कपड़े ऑलमोस्ट यहाँ पे फोल्ड होते आ गए हैं। उसके बाद फिर मैं थोड़ी सी बनाऊंगी अपने लिए चाय, क्योंकि मौसम भी थोड़ा सा वैसा हो गया था बादल वाला, और आज मैं हेयर वॉश भी की थी तो सोची कि थोड़ा सा चाय पी लूँ। उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में डिनर प्रिपेयर करने। तो हाँ, यहाँ पे सबसे पहले मैं दाल चढ़ाऊँगी कुकर में, क्योंकि मैं फ्राई दाल बनाने वाली हूँ, लौकी की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, चावल रोटी ये रहेगा आज डिनर में। तो यहाँ पे मैं दाल चढ़ा दी हूँ, इसमें हल्दी और नमक पहले ही डाल दी हूँ, उसके बाद उबालने रख दी हूँ उसको। उसके बाद मैं छिल रही हूँ लौकी। तो लौकी की सूखी सब्ज़ी बनाएंगे और फ्राई दाल जो कि खाने में बहुत अच्छी लगती है साथ में। तो यहाँ पे देखिए फटाफट से मैं लौकी काट ले रही हूँ। उसके बाद हस्बैंड का भी कॉल आ गया था, एक्चुअली हमको जाना है थोड़ा सा बाहर, तो हस्बैंड पूछे थे कि जाना है या नहीं जाना है फाइनल, तो मैं बोली कि मैं डिनर प्रिपेयर करके रख रही हूँ, तब तक आप आ जाइए फिर चलते हैं बाहर। तो देखिए फटाफट से अब मुझे ये डिनर प्रिपेयर करना है, उसके बाद जैसे ही हस्बैंड आएंगे उसके बाद फिर हम निकलेंगे। वैसे मैं कोशिश करती हूँ कि मैं सात बजे तक अपना डिनर प्रिपेयर कर लूँ, क्योंकि सात बजे हस्बैंड आ ही जाते हैं, मैक्स टू मैक्स साढ़े सात बजे तक तो वो आ ही जाते। तो मेरी ये कोशिश रहती है कि उनके आने के पहले मेरा डिनर प्रिपेयर हो जाए, क्योंकि वो सिर्फ लंच करते हैं और डायरेक्ट फिर उनको डिनर चाहिए होता है। और फिर मुझे अच्छा नहीं लगता कि वो आके बैठे होते हैं या फिर वो साथ में बैठना चाहते हैं और मैं फिर किचन में काम कर रही होती हूँ। तो मैं पहले ही फटाफट सारे काम निपटा लेती हूँ ताकि वो आएँ तो फिर मैं उनका जो भी है काम वो करके दूँ और फिर हम साथ में फटाफट से डिनर कर लें। तो देखिए एक तरफ लौकी की सब्ज़ी बन रही है और एक तरफ मैं दाल को फ्राई कर रही हूँ। तो मैं फ्राई दाल पूरा प्रॉपर अच्छे से करूँगी टमाटर एंड ऑल डाल के। और इसमें मैं कड़ी पत्ता डाली हूँ और जो खड़ी मिर्च आती है वो भी डाली हूँ। उसके बाद मैं टमाटर ऐड कर दी हूँ और जैसे ही टमाटर गल जाएँगे उसके बाद फिर मैं इसमें ऐड करूँगी दाल। उसके बाद देखिए लौकी लौकी भी अच्छे से तेल और प्याज में अच्छे से फ्राई हो गई थी। उसके बाद इसमें मैं सारे मसाला ऐड कर रही हूँ। पहले मैं लौकी की सब्ज़ी नहीं खाती थी शादी के पहले, लेकिन अब हस्बैंड खाते हैं, इसकी वजह से अब मुझे भी अच्छी लगने लगी। तो देखिए यहाँ पे टमाटर गल गया है और तब तक इसमें भी मैं टमाटर ऐड कर देती हूँ लौकी की सब्ज़ी में। उसके बाद टमाटर तो अच्छे से गल गया है, इसमें मैं ऐड करूँगी जो दाल उबाले थे कुकर में उसको, और उसमें पानी ऐड करके इसको इसको अच्छे से उबलने के लिए रख दूँगी। और जैसे ही इसमें उबाला जाएगा फिर इसमें ऐड कर रही हूँ मैं धनिया। तो दाल तो बन के रेडी हो गई है। उसके बाद फिर मैं उसी कुकर में रख दी हूँ राइस, और उसके बाद फिर तब तक ये भी सब्ज़ी बन गई है। उसके बाद देखिए मैं कट कर रही हूँ सैलेड। उसके बाद हम जा रहे हैं बाहर, तो अभी हम लोग जा रहे हैं ग्रोसरी ख़रीदने के लिए और साथ ही में मुझे ख़रीदनी है सब्जियां भी। तो हम आ गए हैं रीलायंस फ्रेश, जियो मार्ट भी बोल सकते हैं। काफ़ी अच्छी अच्छी फ्रेश सब्जियां थी तो मैं फटाफट से ले ले रही हूँ। बाहर से भी मैं ख़रीदती हूँ, यहाँ से भी ख़रीदती हूँ, जहाँ से मन किया वहाँ से मैं सब्जियाँ ख़रीदती हूँ। और मुझे कुछ एक्स्ट्रा सामान ऑयल भी ख़रीदना था। ये, ये सब जो छोटी मोटी चीज़ें हैं ये भी मुझे ख़रीदनी थी, इसलिए हम लोग यहाँ पे आ गए, क्योंकि थोड़ा बहुत तो घर का सामान भी ख़त्म हो गया, वो मुझे लेना था। उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए मैं सब्जियाँ ले रही हूँ और अच्छी थी सब्जियाँ। उसके बाद मैं ले रही हूँ ककड़ी यहाँ पे, क्योंकि सैलड तो अभी समर स्टार्ट हो गया तो खाना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद फिर हस्बैंड को भी थोड़ा कुछ सामान ख़रीदना था, वो हम ख़रीद लिए। उसके बाद फिर मैं थोड़ा सा दही पूरी भी यहाँ पे खा ली। उसके बाद फिर हम घर आए। घर आने के बाद मैं डिनर में सिर्फ रोटी बची थी बनाने की, वो मैं बना ली। उसके बाद फिर हम डिनर कर लिए। उसके बाद मैं ये शूट कर रही हूँ, सारा सामान अच्छे से खोल के रखी हूँ और इसको फिर अच्छे से अरेंज कर रही हूँ, सारा जो जगह पे जहाँ रखना है फ्रिज में डालना है वो। और तो यहाँ पे सब्जियाँ भी सारी लेकर आई थी, बेसन ये सब लेकर आई थी मैं, और ये ऑयल, और उसके बाद फिर यहाँ पे ये ब्रश और ये स्पून मुझे बहुत पसंद आया, फोर्टी नाइन रुपीज़ का था, बहुत अच्छा शेप में लगा तो मैं लेकर आ गई। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे लेकर आई हूँ दही कड़ी, दही कड़ी बनाऊँगी अभी। उसके बाद ये फ्राइज़ हैं। उसके बाद ये डीओ में भी अच्छे खासे बॉडी मिस्ट जो है इसमें भी अच्छे ऑफर चल रहे थे, तो ये भी हम खरीद लिए। ये रोल ऑन मेरा है, तो ये भी अच्छे खासे डिस्काउंट में चल रहे थे। उसके बाद तो डिनर तो हो चुका है। उसके बाद जो डिश वॉशर के बर्तन सूख गए थे उसको मैं ड्रॉर में अच्छे से जमा दे रही हूँ, क्योंकि अभी मैं पूरे बर्तन फिर से धोने के लिए डाल दूँगी डिश वॉशर में, और तब तक मुझे थोड़ा सा किचन की क्लीनिंग भी करना है। तो यहाँ पे देखिए मैं फटाफट से ही बर्त-, बर्तन जो है वो ड्रॉर में जमा दे रही हूँ, जो जिस सेक्शन में डालना है उस सेक्शन में। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे जितने भी बर्तन डिश वॉशर में धुलने के हैं वो बर्तन मैं यहाँ पे धो लूँगी, क्योंकि डिश वॉशर में सिर्फ स्टील के और ग्लास के ही बर्तन धुलते हैं, आयरन के और जो एल्यूमिनियम के बर्तन हैं वो उसमें नहीं धो सकते। नहीं धो सकते वाली बात नहीं है, धो सकते हैं बट वो ख़राब हो जाते हैं केमिकल की वजह से, उनका कलर पूरा चेंज हो जाता है, इसलिए वो सेफ़ नहीं होते हैं धोने के लिए। फिर यहाँ से ऊपर वाला भी सेक्शन मैं अच्छे से जमा ले रही हूँ। और मैं कोशिश करती हूँ मोस्टली कि जो बर्तन धोने वाला काम है वो रात में ही निपट जाए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि उससे क्या होता है सुबह साफ़-साफ़ और धुले हुए बर्तन मिलते हैं तो काम करने में उतनी आसानी हो जाती है। और अगर मुझे डिश वॉशर भी लोड करना होता है तो वो भी मैं रात में ही करने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि उससे क्या होता है ना सुबह उतना टाइम मैनेज हो जाता है।
और ऐसा हो जाता है कभी कभी सुबह भी करना पड़ जाता है। तो फिर देखिए उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में। किचन में मैं यहाँ डाल रही हूँ लिक्विड। लिक्विड डाल के मैं पूरा गैस स्टोव अच्छे से साफ़ कर लूँगी, क्योंकि दाल उबाली थी तो दाल गिर गई थी गैस पे, तो इसको पूरा अच्छे से मैं धो लूँगी। उसके बाद जो प्लेटफॉर्म है उसको भी अच्छे से लिक्विड से साफ़ कर लूँगी और साथ में जब छोकन वोकन लगता है तो ऊपर भी छींटे लग जाते हैं उसके, तो वही मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी। और ये बहुत ही ज़रूरी स्टेप है हर एक महिला और हर एक हाउसवाइफ़ के लिए, जो भी घर मैनेज कर रही है उसके लिए, क्योंकि किचन की क्लीनिंग रात में ही करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये सब नहीं करते तो फिर कॉकरोच और बहुत सी छोटी मोटी चीज़ें होने लग जाती हैं। तो ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है। और बोलते हैं, अब हमारे हमेशा बड़े भी बोलते हैं कि सबसे ज़रूरी है कि रात में जूठा बर्तन नहीं छोड़ना चाहिए और जो किचन है उसको गंदा नहीं छोड़ना चाहिए। तो ये तो मेरी आदत है कि सोने के पहले मैं ये काम ज़रूर करके सोती हूँ, चाहे मुझे कितना भी लेट हो, चाहे कितना भी मैं देर से बाहर से आऊँ या जो भी कंडीशन हो, मैं ये करने की ज़रूर कोशिश करती हूँ। उसके बाद मैं उस दिन लिक्विड लेकर आई थी, वो मैं फिल नहीं की थी, तो उसको मैं यहाँ पे फिल कर दे रही हूँ। तो लिक्विड मैं इस तरीके से पाउचेस में ही ले आती हूँ, क्योंकि मुझे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि डिश वॉशर में तो बाहर यूज़ होता है। उसके बाद फिर ये जो गैस के जो भी है ये भी मैं क्लीन कर ले रही हूँ और इसको क्लीन करने के बाद फिर रात भर सूखने के लिए रख दूँगी, इसको सुबह ही जमाऊँगी मैं। तो ये क्लीन करना भी बहुत ज़रूरी है, अगर ये भी ख़राब हो गए तो इसको भी साफ़ सुथरा रखना बहुत ज़रूरी है। और किचन बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, मैं हमेशा बोलती हूँ, क्योंकि हाइजीन मेंटेन करना, किचन की साफ़ सफाई मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे खाना बनता है और खाने पीने की चीज़ें होती है। मुझे लगता है जो नाइट रूटीन होती है उसमें किचन की क्लीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसा अगर करने से पॉजिटिविटी भी आती है और मन भी अच्छा लगता है। और अगर ये हैबिट कुछ दिन तक कंटिन्यू की जाए तो ये मतलब बनी जाती है, करना ज़रूरी ही हो जाता है, क्योंकि अगर ये नहीं किए तो कुछ छोटा छोटा सा कुछ अजीब सा लगता है। तो इस तरीके से ये चीज़ करना बहुत ज़रूरी है। और देखिए मेरे बर्तन भी यहाँ पे सारे धुल गए हैं। उसके उसके बाद मैं जो भी ब्रशेस है धोने के वो भी क्लीन करके रख दूँगी। उसके बाद फिर मुझे क्लीन करना था चॉपर और जो सैलेड कटर है वो, उसको मैं देखिए यहाँ पे उसको भी क्लीन करके रख दूँगी, क्योंकि ये क्लीन हो जाते हैं ना तो सुबह फिर आसानी रहती है सारे काम करने में। और जो साइड में गंजी आप देख रहे हैं इसमें मैं पानी भर के रखती हूँ, कारपोरेशन का डायरेक्ट पानी इसमें आता है तो ये मैं भर के रखती हूँ और इसका यूज़ करती हूँ मैं कुकिंग में, जितनी भी सब्जियाँ धोनी होती है, जो भी वॉशिंग वाले काम होते हैं उसमें मैं यूज़ करती हूँ। उसके बाद मैं डिटर्जेंट डालूँगी प्लेटफॉर्म में और सिंक में। उसके बाद ब्रश की मदद से मैं पूरे अच्छे से इसको क्लीन कर लूँगी। और ये वाला स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, सारी किचन की क्लीनिंग करने के बाद ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सिंक भी ख़राब हो जाता है, पूरे बर्तन, ऑयल और सारे लेफ्ट ओवर उसमें होते ही हैं, तो उसके बाद उसको क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं नल भी यहाँ पे अच्छे से घिस लूँगी और साथ ही मैं टाइल्स भी अच्छे से घिस लूँगी, क्योंकि टाइल्स में भी थोड़ा छिटकता ही है ये सब करने के टाइम पे, काम करने के बाद। उसके बाद मैं पानी से अच्छे से सब चीज़ों को धो लूँगी। उसके बाद मैं वाइपर से पूरा पानी खींच लूँगी सिंक में। और अगर सिंक भी क्लीन रहे तो किचन एकदम चमचमाता और अच्छा और एकदम साफ़ सुथरा लगता है। तो आज रात की नाइट की क्लीनिंग लगभग कंप्लीट हो गई है। तो यहाँ पे मैं अच्छे से पानी डाल के सब अच्छे से क्लीन कर दे रही हूँ। और अगर आप लोगों को मेरा ये व्लॉग अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे ही सारे व्लॉग्स देखते रहिए। और देखिए फाइनल किचन इस तरीके से कुछ मैं आ, करके रखी हूँ और सुबह तक ये सब पानी वानी अच्छे से सूख जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं व्लॉग एंड करती हूँ। Good night friends.